आये बच्चों आपको आज अपनी ही कहानी बताती हूँ अपनी सफलता की कहानी कह लीजिए और ये प्रोग्राम जो चल रहा है मनोदरपन उस प्रोग्राम के अंतरगत आज आपके सामने अपनी कहानी लेके प्रस्तुत हूँ जब मैं छोटी थी बहुत ज़्यादा लाड़ ली थी सबकी दुलारे थी स्कूल में मास्टर जी की घर में मादा पिता की ना जाने कितने सर्टिफिकेट कितने प्राइज़ मुझे मिले थे हर चीज में अव्वाल आना पढ़ाई हो लिखाई हो हर चीज में मुझे करता था और यही कारण था कि हर बात पर होते थे क्योंकि हर बात पर सफ्क्राइबरेशन होते थे सब लोग बहुत खुश थे, धीरे धीरे बड़ी हुई और कॉलेज में आई, कॉलेज में कुछ ऐसा हुआ कि पढ़ाई का बोज या पता नहीं क्या कह लीजे, मैं हर काम में लेट होती गई, अपना कोई भी काम टाइम से नहीं गरपाती थी, चाहे वो लिखने का हो, चाहे वो पढ़ या यूँ कहलेजे उठने में, कहीं वॉक जाने में, हार काम में मुझे लेट होने लगे, धीरे धीरे चीजों को मैं भूलने भी लगी और इससे अकेला पन अपनी जिंदिगी में आ गया, क्योंकि चीजों को भूलने लगी थी, सोचा गए डिमनेश्या तो नहीं है, इसल डिप्रेशन है लेकिन उसी दौरान डिप्रेशन के साथ साथ एक और डाइगनोस हुआ जो कि ब्रेइन ट्यूमर था अब लोगों को समझ में आने लगा मेरा दर्थ जब तक डिप्रेशन था तब तक लोगों को कोई दर्थ समझ में नहीं आता था लेकिन क्योंकि ब्रेइन ट्यूमर डियागनोस हुआ था इसी लिए वो लोगों को दिखता था और लोग मेरे हाल चाल पूस्ते थे दुख्की बात तो ये है कि डिप्रेशन में किसी को समझ नहीं आया कि मेरे अंदर क्या चल रहा है लेकिन मैंने दोस्तों ने मेरा साथ दिया मैंने अपने दोस्तों से बाते करनी शुरू कर दी और धीरे धीरे मैं उस डिप्रेशन से बाहर आई और फिर से दुबारा वई हसती खेलती लड़की बन गई तो बच्चों अब आप समझ सकते हैं कि हम लोग बातचीत के जरीए अपने आपको सब लोगों से फिर से जोड सकते हैं इसलिए आज की कहानी इतना ही क्योंकि ये सिर्फ मेरी कहानी थी हो सकता है आप लोग भी इससे जूज रहे हो तो अगर आप लोगों को कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम लगे कि आप लोग अपना समय पे काम नहीं कर पा रहे हैं तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझसे या जिस पे आप ट्रस्ट करते हैं उससे बात कर सकते हैं थैंक यू वेरी मच